आज हम एक ऐसे विषय पर बात करेंगे जिसके बारे में जिसके बारे में अक्सर हिंदुओं को हीन भावना से ग्रस्त होना पड़ता है। आपने अक्सर देखा होगा इस तरीके का एक चित्र सोशल मीडिया पर डालकर हिंदुओं को अपमानित किया जाता है, कृष्ण को अपमानित किया जाता है कि देखो कैसे कृष्ण वॉयूर है, कैसे मॉलेस्टर है, वो रेपिस्ट है, कपड़ा चोर है, लड़कियों को नंगा देखता है, लड़कियों को नहाते हुए देखता है, लड़कियों के कपड़े ले लेता है और उनको विवश करता है कि वो लोग नहाते हुए पानी से, नदी से नग्न अवस्था में आए। तो एक तरफ हम देखते हैं कि कृष्ण जो था उसने चीरहरण बचाया था द्रौपदी का भरे कौरव सभा में, और दूसरी तरफ वो खुद ही चीरहरण कर रहा है अपने ही अनन्य भक्तियों, योगियों और योगिनियों और गोपियों का। ये विरोधाभासी चरित्र कृष्ण का कैसे, एक तरफ तो वो एक नारी का सम्मान कर रहा है उसका चीरहरण रोककर, दूसरी तरफ वो दूसरी कई नारियों का अपमान कर रहा है उनका चीरहरण स्वयं करके। तो आज हम इस विषय पर चर्चा करेंगे, इसका निराकरण करेंगे कि कृष्ण ने गोपियों का नहा, नहाते समय उनके कपड़े क्यों लिए, चुराए। Why did Krishna steal clothes of bathing Gopikas? अक्सर ये सवाल ईसाई और जिहादी और वामपंथी और बाम और गे भीम वाले पूछते हैं, और ये एक स्वाभाविक सा सवाल है क्योंकि इस तरीके का कांड अगर कृष्ण ने किया है तो उसको तो इसका जवाब देना ही पड़ेगा। हम हिंदुओं को जो कृष्ण भक्त हैं उसको तो इसका जवाब देना ही पड़ेगा। तो कुछ हिंदू जवाब देते भी हैं। Hindu apologetic view point, total surrender to Krishna, devotion knows no shame, go to Krishna in your original soul form. कई ऐसे कृष्ण भक्त हैं वैष्णव है जो ये कहते हैं कि ये आ, कपड़ा चुराओ प्रकरण से हमको मालूम पड़ता है कि कृष्ण की तरफ अपना पूरा आत्मसमर्पण कर दो। कुछ कहते हैं कि भक्ति में कोई शर्म नहीं होता, यही दर्शाता है यह कहानी। कुछ कहते हैं कि कृष्ण के पास नग्न बच्चे की तरह, जैसे एक शिशु, एक नवजात इनोसेंट शिशु होता है, उसको नंगापन का कोई ज्ञान नहीं होता, उस उस मेंटालिटी के साथ कृष्ण के पास अपने वास्तविक आत्मा स्वरूप में जाओ। ये सारे अपोलोजेटिक व्यू पॉइंट्स गलत हैं, ये सारे कयास हैं, अजम्पशंस हैं, स्पेकुलेशंस हैं, लेम एक्सक्यूजेस हैं, ये सब गलत हैं। क्योंकि अगर हम पुराणों को पढ़े जिसमें लिखा हुआ है कि कृष्ण ने गोपियों का कपड़े चुराए थे, उसी उन्हीं पुराणों में, उन्हीं पुराणों के श्लोकों में ठीक ठीक क्रिस्टल क्लियर अंदाज में दिया हुआ है कि कृष्ण ने गोपियों के कपड़े क्यों चुराए। Why Krishna stole gopis attires is made crystal clear in the Purana themselves. जब पुराणों में ही जवाब दिया हुआ है कि कृष्ण ने गोपियों के कपड़े क्यों चुराए हैं, तो हम कौन होते हैं ये कयास निकालने वाले, ये सारे मनगढ़ंत उपाय देने वाले कि इसलिए गोपियों के कपड़े चुराए थे कृष्ण नहीं। हम सब जानते हैं कि गोपियाँ जो थीं वो कृष्ण की दीवानी थी। राधा और सारी गोपियाँ, गोपिकाएँ जो थी, हर एक गोपिका हमेशा के लिए कृष्ण को अपने पति परमेश्वर के रूप में आजीवन प्रलय तक पाना चाहती थी। इसीलिए वो तरह तरह के हठ योग, तपस्या, पूजा, यज्ञ, आराधना, साधना, व्रत, नाम जाप करती रहती थी। तो इसी संदर्भ में उन्होंने एक बार दुर्गा का एक बहुत ही निर्मल स्वरूप कात्यायन देवी का उन्होंने पूजा शुरू कर दिया। तो सब लोगों ने कात्यायन देवी का व्रत, पूजा, यज्ञ, तपस्या, नाम जाप शुरू किया। तो उन्होंने सोचा कुछ ऐसा करते हैं कि कात्यायनी देवी जल्दी हम में से सबको या किसी एक को कृष्ण का, की परम पत्नी बना दे। तो इसीलिए उन्होंने एक जुगाड़ लगाया कि वो यमुना नदी में नंगी होकर, यमुना नदी के बर्फीले ठंडे पानी में नंगी होकर वो व्रत करेंगी, तपस्या करेंगी और नाम जाप करेंगी और मंत्रोच्चारण करेंगी। तो जब कृष्ण जो थे वो अपने गोप बालाओं के साथ घूमते घूमते यमुना तट पर पहुंच गए खेलते खेलते, तो उन्होंने देखा कि ये औरतें, ये गोपिकाएं नंगी होकर तपस्या कर रही हैं। तो देखिए भागवत पुराण 10.22.19, युग्रं विवस्त्रा यद्यपो धृतव्रता व्यगाह तैतद्दतु देव हेलनम वध्वांजलिं मूर्धन्य पनुतेयं हसः कृत्वा नमोधो वसनं प्रगृह्यताम् इत्यच्युतेनाभीतिहतं व्रजबाला मत्वा विवस्त्रा प्लवनं व्रतच्युतितं तत्पूर्तिकामास्तदशेष कर्मणां साक्षात्कृतं नेमेरुवध्यमृगयतः तास्तधावन्ता दृष्ट्वा भगवान देवकी सुतः वासांसि ताभ्यः प्रायच्छत करुणस्तेन तोषितः। तो तब कृष्ण कहते हैं, अरे गोपिया, तुमने जो व्रत लिया था उसे अच्छी तरह निभाया, इसमें संदेह नहीं है, परंतु इस अवस्था में वस्त्रहीन होकर तुमने जल में स्नान किया है, इससे तो जल के अधिष्ठात्री देवता वरुण का तथा यमुना जी का अपराध हुआ है। अतः अब इस दोष की शांति के लिए तुम अपने हाथ जोड़कर सिर से लगाओ और उन्हें झुककर प्रणाम करो, तदंतर अपने अपने वस्त्र ले जाओ। भगवान श्री कृष्ण की बात सुनकर उन व्रज कुमारियों ने ऐसा ही समझा कि वास्तव में वस्त्रहीन होकर स्नान करने से हमारे व्रत में त्रुटि आ गई है। अतः उसकी निर्विघ्न पूर्ति के लिए उन्होंने समस्त कर्मों की साक्षी कर्मों के साक्षी श्री कृष्ण का नमस्कार किया, क्योंकि उन्हें नमस्कार करने से ही सारी त्रुटियों और अपराधों का मार्जन हो जाता है। जब यशोदानंदन भगवान श्री कृष्ण ने देखा कि सब सब कुमारियां मेरी आज्ञा के अनुसार प्रणाम कर रही हैं, तब वे बहुत ही प्रसन्न हुए। उनके हृदय में करुणा उमड़ आई और उन्होंने उनके वस्त्र दे दिए। प्रिय परीक्षित, श्री कृष्ण ने कुमारियों से छल भरी बातें की, उनका लज्जा संकोच छुड़ाया। तो हम देखते हैं कि कृष्ण को इस बात से दिक्कत नहीं था कि वो लोग पूजा कर रहे हैं, उसको इस बात से दिक्कत था कि वो सरे आम दिन दहाड़े नदी में ठंडे पानी में इस तरीके से नंगा होकर व्रत तपस्या कर रहे हैं, मंत्रोच्चारण कर रहे हैं, जो शास्त्रों में नहीं है, जो शास्त्र के विरुद्ध है। वो नहीं चाहते थे कि इस तरीके का परंपरा भारतीय समाज में आए और इसीलिए उन्होंने उनके कपड़े चुराए। Bhagavad Purana 10.22.19, Lord Krishna said, you girls bathe naked while executing your vow and that is certainly an offence against the demigods. To counteract your sin you should offer obeisances while placing your joint palms above your heads, then you should take back your lower garments. तो वो उन्होंने जानबूझकर ये कपड़े चुरा लिए ताकि उन गोपिकाओं के मन में अपनी गलती का एहसास हो, ताकि उनको पता चले कि उन्होंने देवताओं यमुना, कृष्ण, कात्यायनी दुर्गा और धर्म के खिलाफ उन्होंने एक पाप किया है। इस तरीके से एक नया रीति रिवाज का नंगा होकर तपस्या करने का जो रिवाज खड़ा करके Bhagavad Purana 10.22.20, thus the young girls of Vrindavan, considering what Lord Achyut had told them, accepted that they had suffered a fall down from their vow by bathing naked in the river, but they still desired to successfully complete their vow, and since Lord Krishna is himself the ultimate result of all pious activities, they offered their obeisances to him to cleanse away all their sins. तब गोपिकाओं को अपनी महाभूल का एहसास होता है कि किस तरीके से उन्होंने धर्म का मजाक बना दिया। तब वो माफ़ी मांगती हैं कृष्ण से, दुर्गा से, कात्यायनी से, यमुना से और वरुण देवता से, और तब कृष्ण उन्हें माफ़ कर देते हैं और उनके कपड़े लौटा देते हैं। Bhagavad Purana 10.22.21, seeing them bow down like that, the Supreme Personality of Godhead, the son of Devaki, gave them back their garments, feeling compassionate love towards them and satisfied by their act. यानी कृष्ण ने उनका कपड़ा जानबूझ के मजाक में नहीं चुराया था, उनको एक सबक सिखाने के लिए और धर्म में इस तरीके का नंगापन ना आ जाए इस चीज़ को रोकने के लिए कृष्ण ने उन उसी समय इस प्रथा को, कुप्रथा को बंद करने के लिए उन्होंने गोपिकाओं को समझाया और समझाने के लिए उनको सजा भी दिया। इसी चीज़ का अच्छे तरीके से वर्णन ब्रह्मवैवर्त पुराण उत्तर भाग कृष्ण जन्म खंड 27.64 टू 68 में मिलता है। भो भो गोपालिंका सर्वा विनष्टा व्रत कर्मणि कृत्वा विधानं मदाख्यं श्रुत्वा कीड़त मन्माथत संकल्पिते व्रताहें चे मासे मंगलकर्मणि युग्रं नग्नाः कर्यं तोये व्रतांगनहानिकारिकाः परिधेयानि वासांसि पुष्पमाल्यानि यानि च व्रतर्हाणि च वस्तूनि केन भीतानि श्रोश्रुना व्रते तु नग्ना या स्नाति तां रुष्टो वरुणः स्वयं वरुणानुचरणाश्चक्रुर्या स्रोव्रस्त स्तूपनिहंतिम। श्री कृष्ण बोले, गोपियों, तुम सबके सब इस व्रत क्रम में असफल हो गईं। पहले मेरी बात सुनकर विधि विधान का पालन करें, करो। इसके बाद मनमत में से क्रीड़ा करना। जो मास व्रत करने की योग्य हो, जिसमें मंगल कर्म के अनुष्ठान का संकल्प किया गया है, उसी मास तुम जल के भीतर घुसकर गंगा का अपमान कर रही हो। इस तरीके से नंगा कर, नंगे तरीके से पूजा करके। इसी से हमको पता चल जाता है Krishna motive by stealing Gopikas dresses was never to sexually excite himself. Krishna का अर्थ ये नहीं, का मंसूबा ये नहीं था कि वो उन लोगों को देखकर अपने अपने कामाग्नि को बुझाए, इंसल्ट गोपीज। उसका मकसद ये नहीं था कि वो गोपियों का, का जल को जलील करे, ह्यूमिलिएट वुमन काइंड। उसका मकसद ये कपड़े चुराने का ये नहीं था कि वो औरत ज़ात को जलील करे। कपड़े चुरा करने का उसका अर्थ ये नहीं था कि वो औरत और मर्द के बीच में जिस्मानी जो अ, अ, अलायदापन है उसको दूर कर दे। कृष्ण का ये अर्थ नहीं था कि अ, कपड़े चुरा कर वो ये नहीं दिखाना चाहता था कि नंगे होकर कृष्ण की पूजा करो, नंगे होकर कृष्ण भाव के ओर चलो। कृष्ण ने कपड़े चुरा कर ये दिखाने का मतलब ये नहीं दिया था कि कृष्ण भक्ति में सारे सामाजिक नियमों, लाज शर्म को छोड़ दो। कृष्ण ने कपड़े चुरा कर ये संदेश देने का कोशिश नहीं किया कि तुमको कृष्ण की पूजा करने के लिए अपने मूल नंगेपन में तुमको उसके पास जाना पड़ेगा। ये सब उसका उद्देश्य नहीं था। और ना ही कृष्ण पब्लिकली जेहोवा की तरह गोपियों को कोई तरीके का पनिशमेंट देना चाहता था। कुछ लोग कहते हैं कि जेहोवा ने बाइबल में कुछ एक प्रकरण है, जैसे नाहूम 3.4 टू 6, यरेमिया जेरेमिया 13.26, एजेकियल 23.9 टू 10, जिसमें जेहोवा औरतों का बलात्कार करवाता है, उनको नंगा दूसरे, दूसरों के सामने पेश करता है, उन लोगों का बलात्कार खुद भी करता है और उनका घाघरा ऊपर उठाकर उनके गुप्तांगों को पूरे विश्व को दिखाता है। कृष्ण ने इस तरीके का कांड यानी जेहोवा की तरह पूरे सार्वजनिक तौर पर उन गोपिकाओं का अपमान नहीं किया। आप देखिए, पढ़िएगा ठीक से ब्रह्मवैवर्त पुराण उत्तर भाग कृष्ण जन्मखंड 27.61 टू 63 67। कृष्ण ने गोपिकाओं का बलात्कार नहीं किया। कृष्ण ने दूसरों को भी गोपिकाओं को सजा के तौर पर बलात्कार करने को नहीं दिया। और जब कृष्ण को पता चला कि गोपिकाओं को अपनी गलती का एहसास हुआ, तब उसने उन लोगों को माफ़ कर दिया, उन लोगों को प्रायश्चित का मार्ग बताया और सारे कपड़े दे दिए। कृष्ण ने पब्लिकली गोपिकाओं को अपमान नहीं किया, उनको पनिशमेंट नहीं दिया। कृष्ण ने अलायदा अकेले में उन लोगों को ये बात समझाया। लेकिन अब सवाल ये उठता है कि कृष्ण ने ऐसा किया क्यों? कृष्ण ने ऐसा इसलिए किया, जैसा हम ब्रह्मवैवर्त पुराण और भागवत पुराण में पढ़ रहे हैं, कि वो नहीं चाहते थे कि धर्म में इस तरीके का कोई कुप्रथा आ जाए कि कल औरतें सारी नंगी होकर गंगा में और दूसरी नदियों में नंगा होकर सबके सामने, पूरे समाज के सामने नंगा होकर वो लोग व्रत, तपस्या, हठ योग, जप, नाम जप कर रहे हैं। कृष्ण नहीं चाहता था ये कुप्रथा भारत के अंदर आए और इस चीज़ को पहले ही ख़त्म करने के लिए जब ये कुप्रथा गोपिकाओं ने अपने दीवानेपन में शुरू किया, कृष्ण ने उसी के उसी के उसी समय, उसी वक्त वहीं के वहीं इस कुप्रथा को ख़त्म कर दिया और उन्होंने अपने इस जैसे इन दो मंत्रों के संग के सेट से मालूम पड़ता है, मंत्रों की जोड़ी से मालूम पड़ता है कि उन्होंने पहले ही गोपिकाओं को आगाज़ कर दिया कि तुम इस तरीके का काम करके धर्म का, वरुण का, कृष्ण का, दुर्गा कात्यायनी का अपमान कर रही हो, समाज का अपमान कर रही हो और इसलिए तुमको सज़ा के तौर पर उनके कपड़े ले लिए और उन लोगों को नंगा होकर हाथ ऊपर करके वरुण देवता, यमुना देवी और दुर्गा कात्यायनी से माफ़ी मांगने को, कृष्ण से भी माफ़ी मांगने को कहा। अगर वो ऐसा नहीं करता तो ये कुप्रथा चल पड़ता और न जाने अब तक भी ऐसी कई औरतें सब टोली बनाकर या अकेली नंगी होकर पूरे समाज के सामने नंगी होकर नदी में खड़ी होकर अंग प्रदर्शन करते हुए पूजा पाठ करती। इस चीज़ को कृष्ण ने बंद किया, इस चीज़ को कृष्ण बंद करना चाहता था, इसीलिए उसने यह नायाब सज़ा उन गोपिकाओं को दिया और उसका असर भी हुआ। गोपिकाओं को अपनी गलती का एहसास हुआ, उन्होंने माफ़ी मांगा और उन्होंने इस तरीके का अश्लील पूजा और कभी नहीं किया। ये गोपिकाओं का भी दोष नहीं है, वो लोग तो दीवानी है कृष्ण की, वो लोग पाने के लिए तैयार है, कृष्ण को किसी भी हद तक जाना चाहते थे, सब तरीके का पूजा पाठ देख लिया, लेकिन उन्होंने सोचा शायद इस तरीके का कोई घोर तपस्या करके हमको कृष्ण मिल जाए। ये उनका गलत विचार था और कृष्ण ने इस गलत विचार को खंडन मंडन कर दिया, इसीलिए ये सारा प्रकरण हुआ है। तो इसमें हम देखते हैं कि इसमें कृष्ण का कोई दोष नहीं है और कृष्ण ने अपने किसी वासना पूर्ति के लिए उन गोपिकाओं के आ, आ, का वस्त्र हरण नहीं किया था। तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को मेरा बात समझ में आ रहा होगा। अभी आप देखिए, ये चित्र देखिए, आज भी कई गंगा तट पर और कई नदियों के तट पर औरतें इस तरीके से, हिंदू औरतें, कृष्ण ने मना किया है फिर भी हिंदू औरतें इस तरीके से नंगे होकर नहाते हैं, फिर भी वो लोग ऐसे नंगे होकर तपस्या करते हैं, फिर भी नंगे होकर वो लोग अर्घ्य देते हैं, फिर भी अपना पूरा नंगा जिस्म दिखाकर वो लोग स्नान करते हैं, नदी में डुबकी लगाते हैं। कृष्ण ने इसी चीज़ को बंद करने के लिए गोपिकाओं को सज़ा दिया था उनका चीरहरण करके। देखिए, कृष्ण जो था इसी तरीके का कुप्रथाओं को रोकना चाहता था, लेकिन हाय रे हिंदू धर्म, उन्हीं कुप्रथाओं को हिंदू औरतें अभी भी जाने अनजाने कर रहे हैं। ये चीज़ बिल्कुल नहीं हो होना चाहिए। अभी बताइए, क्या आपके घर के औरतें इस तरीके से नंगे होकर आपके और बाकी अज्ञान लोगों के सामने, समाज के सामने नंगा होकर पूजा करे, जल अर्घ्य दे, तपस्या करे, हठ योग करे नदी में, क्या आपको अच्छा लगेगा? नहीं ना। इसी चीज़ को रोकने के लिए कृष्ण ने गोपिकाओं को सज़ा दिया था, लेकिन आधुनिक महिलाओं को और उसके बाद की महिलाओं को भी इस बात का स्मरण नहीं रहा, इस बात का ज्ञान नहीं रहा और इसीलिए वो लोग यही कर रहे हैं। और इसका कारण कौन था? वो हिंदू कथावाचक जो इस तरीके का मनमड़ंत अपोलोजेटिक पॉइंट ऑफ व्यूज देते कि नंगा होकर कृष्ण के पास। अगर उन्होंने शास्त्र ठीक से पढ़ा होता तो आज 2021 में मुझे ये नहीं बताना पड़ता, आप लोग खुद ही वो शास्त्र के श्लोक पढ़कर समझ जाते कि कृष्ण ने क्यों इस तरीके की कुप्रथा को रोकने के लिए ही गोपिकाओं का कपड़ा उठाया था। तो कम से कम देर आए दुरुस्त आए, जब जागा तभी सवेरा। तो कम से कम अभी तो आप लोग इस शास्त्र विरोधी, धर्म विरोधी अश्लीलता और अंग प्रदर्शनता को बंद कीजिए। देखिए सारे मर्द औरत एक साथ होकर डुबकी लगा रहे हैं नदी में और औरतें भी नंगी हैं और पराए मर्दों के सामने। ये देखिए यहाँ पर औरतें सीधा डुबकी लगाने के बाद अपना सब छाती दिखाकर वो लोग यहाँ पर पूजा पाठ कर रही हैं। क्या ये शास्त्रों में है? क्या ये शास्त्र विरुद्ध नहीं है? क्या इस तरीके का नग्न प्रदर्शन करके पूजा करना किसी भी शास्त्र में है? ये ओशो और रजनीश ओशो के नंगे आश्रम में होता होगा, हिंदू धर्म के किसी भी शास्त्र, किसी भी वेद पुराण में नहीं है। इसी चीज़ को बंद करने के लिए, इसी चीज़ की अवहेलना करते हुए कृष्ण ने उन गोपिकाओं को मना किया, उनके चीरहरण किए ताकि उनको समझ में आए, उनको अपनी गलती का एहसास हो, क्योंकि वो लोग भी इसी तरीके से पूजा कर रहे थे। देखिए आप लोगों को ये चित्र देखकर कैसा गंदा लगा कि ऐसा क्या है, ऐसे क्यों कर रहे हैं हिंदू औरतें। तो सोचिए कृष्ण को कितना बुरा लगा होगा जब उसने देखा होगा कि द्वापर युग में गोपिकाएं इस तरीके का पूजा कर रही है। इसीलिए कृष्ण ने बंद करने के लिए ही गोपिकाएं, गोपिकाओं को सजा दिया और उनके सजा के जरिए हिंदू समाज को समझाया कि और हिंदू औरतों को समझाया कि इस तरीके का नंगा होकर पब्लिक में नदी में पूजा या स्नान मत करो। तो कोई भी शास्त्र नहीं कहता कि औरत को नंगा होकर दूसरों अज्ञान लोगों के, अज्ञात लोगों के सामने या जान पहचान वाले सामने नंगा होकर पूजा करना चाहिए। ऐसा किसी भी शास्त्र में नहीं है। हमेशा हिंदू औरत को याद रखना चाहिए कि वो धर्म, परिवार और राष्ट्र की इज्जत है। प्रजनार्थं महाभागा पूजार्हो गृहतिप्तिया स्त्रियः श्रियश्च गेहेषु न विशेषोस्ति कश्चन। यानी जो औरतें, जो, जो औरतों पर संतति, धर्म, कर्म, तपस्या, पूरा संसार, पूरा गृहस्थाश्रम, बच्चों का पालन पोषण, रसोई घर का सारा जिम्मेदारी, घर का सारा जिम्मेदारी है, पुरुषों का पूरा ज़िंदगी उन पर आधारित है, मोक्ष और स्वर्ग और पिंडदान जिस पर, जिन पर आधारित है, वैसी औरतों और यानी स्त्रियों और लक्ष्मी, महालक्ष्मी, श्री देवी के बीच में कोई भी फ़र्क नहीं है। स्त्री जीती जागती देवी है, वह गृह लक्ष्मी है, वह गृह देवी है। तो ऐसी औरतों को हमेशा अपना इज्जत दूसरों से छिपा कर रखना चाहिए चाहिए। और ही नहीं, मनुस्मृति में ये भी कहा है, अरक्षिता गृहे रुद्धा पुरुषैराप्त कांग्री आत्मानात्मानाम यास्तु रक्षयुस्ता सुरक्षिता। यह मनुस्मृति 9.12 में आता है। इसमें यह कहा गया कि पुरुष जो है वो तो हमेशा औरतों की इज्जत की हिफाजती करने में हमेशा संलग्न है, लेकिन वो स्त्री सबसे ज़्यादा सुरक्षित है जो अपने अपने पुरुष रिश्तेदारों और नौकरों के बजाय खुद अपनी रक्षा खुद करती हैं। तो इस तरीके से नंगा होकर नदी और तीर्थ स्थानों पर नंगा होकर स्नान करना, डुबकी लगाना, यज्ञ, तपस्या, पूजा, हठ योग, साधना, आराधना, अर्घ्य देना, इन सब चीज़ों को जब आप करते हैं तो सारे जो म्लेच्छ हैं, ईसाई हैं, जिहादी हैं, वो आप लोगों का फोटोग्राफ खींचते हैं और पॉन्ड साइट्स पे डालते हैं, दोस्तों को दिखाते हैं, हस्त मैथुन करते हैं, वो जाके विदेशों में दिखाते हैं, देखो हिंदू औरतें कितनी छिनाल टाइप की हैं, हिंदू धर्म कितना गंदा है, यहाँ पे औरतें ऐसा नंगे होकर स्नान करते हैं और ये धर्म का हानि होता है। तो इसीलिए इस तरीके का कांड कृष्ण ने मना किया है, क्योंकि इस तरीके का नंगा होकर नहाना और पूजा पाठ करना पब्लिक में, इससे ना सिर्फ धर्म का हानि होता है, आपकी भी इज्जत खतरे में पड़ जाती है। इसीलिए आप हमेशा याद रखिएगा कि आप यानी हिंदू औरत धर्म की प्रतिमूर्ति है, इसलिए धर्मो रक्षति रक्षितः, जहाँ पर हम हिंदू औरतों की रक्षा करते हैं वैसे ही हिंदू औरतों को भी अपनी रक्षा करना चाहिए। और जैसे कृष्ण ने गोपिकाओं को मना किया इस तरीके का विभत्स पूजा से, उनको भी इन विभत्स पूजा से बचना चाहिए। जय हनुमान, जय हनुमान, जय हनुमान, जय हनुमान, जय हनुमान।